कि नमश्कार दोस्तों कि अई होप सब आप अच्छी होंगे और आपकी त्यारी भी एच्छी हो चल रही होगी देखिए मैं आपको एक बार बिकाना चाहरे हूं कि एक्जाम में कोश्चिन जो आपको मिलेंगे ना वो ना बिल्कुल ही इजी मिलेंगे इतना पेपर ना टफ भी नहीं मिलेगा कि यह बोल दें कि नहीं बहुत ज्यादा टफ था ठीक है एक्जाम इतना टफ भी नहीं मिलेगा बस ऐसा लगेगा कि कुछ अगर कोई कोश्चिन का अंसर ना आए तो आपको लगेगा कि शायद यह मैंने पढ़ा नहीं है और वो हमारी बुक्स में ही कि जो एक्जामिन अपने क्लिनिकल परपत से कोई भी कोशन ने डाल देते हैं ठीक है पर बट ओल्मॉस्ट बुक्स से ही मिलेंगे आपको कोश्चिन तो फर्स्ट कोश्चिन है यह यह जो वीडियो हैं सी क्यूंकि काफी इंपोर्टेंट वीडियो है और इसमें से कोश्च अटिक है जल्दी से अपना अंस्वर दें मेरे से पहले अंस्वर आ जाना चाहिए अंसवर इध अलना नेक्स्ट है कि टेस्ट मेजर प्रोस मेनुल डेक्स्ट्रिटी ठीक है तो बॉक्स केंड ब्लोक पर्डू पैकबड पॉफ उड्ट स्मॉल पार्ट तेक्स्ट्रिटी संगे लो जल्दी से अमस10 दें मेरे से पहले यह एंस्व आजाना शाया यह यह एंस्वर इज्बक से लिए पfsम घ्रॉ AWS most often seen in so gluteus maximus medius, minimus and TFL so answer is जल्दी से अपना बताओ answer and answer is gluteus medius next है test of bicepital tendinitis so most important question है हर बार आता है exam में और हाँ एक और question बताती हूँ जो first question मैंने बताया था आपको कुबाइटल टर्नल करवाया है ये question भी हर बार exam aims में हर paper में आपको देखने को मिलेगा हर paper में बोलना भी मतिन को ठीक है so bicepital tendinitis ये दो question तो evergreen question है और अब की बार भी आ सकते हैं दोनों के दोनों यरगासन speed, near and agvas जरगासन and near speed and near तो इन चार ये चार option है इन में से बताओ जल्दी से अपना answer दो और answer is speed and जरगासन test next है muscle involvement important हर बार आता है question ठीक है तो इसमें muscle की involvement बतानी है जल्दी से options को read out करो A, B, C and D और जल्दी से बताओ आपका answer कुन सा आया हो और मेरा answer के ये है extensor policy is bravest and abductor policy is long देखिए मैं अगर कुछ गलत भी आपको करवा देती हूँ कई बार मेरा ना जो बच्चा है वो बीच में आ जाता है और कई बार ना कुछ चीजे माइंड से स्ट्राइक हो जाती है और अगर आपको कुछ मेरी वीडियो में ना कुछ गलत भी लगता है बड़ फिर भी आप अपना दुबारा से री-चेक कर सकते है यो दुबारा से मैसेज करके पूच सकते हैं क्योंकि कई बार माइंड फैमिली में और वर्किंग में क्योंकि मैं सिंगल ऑम मेरे साथ फैमिली नहीं रहती है सब कुछ मुझे ही manage करना पड़ता है हर चीज तो जैसे ही बेवी मेरा आ जाता है तो मैं को intend का अंसर अगर कोई ऐसा लगता Thai कि मेरे से गलत हो जाता है तो प्लीज आप मुझे दुबारा से message करके convey करें और अपने कोशन का अंसर भी आप जरूर देखें ठीक है क्योंकि आप समझ सकते हैं जिनके पास बच्चे हैं वो यह समझ सकते हैं और जिनके पास नहीं है वो अभी इन चीजों को नहीं समझ पाएंगे पर कोशिश यही है कि मैं कम से कम मिस्टेक्स करूँ पर हो जाती है मेरे से भी मिस्टेक्स तो इतना माइंड मत करना कि आप इतना मत सोचना अपना रीचेक करके और अपने कोशन का अंस्वर खुद अपना सलूशन निकालना आपको नेक्स टॉपिक है, डुकेरिन तुनीजननाइटीस का टेस्ट कुन सा, है? स्पेसल टेस्ट तो एगवाज है या स्पीड है यह यरगासन है अब देखों स्पीड और यरगासन नेक्स्ट कॉशन है यहां पर मैं एक और बता देती हूं आपको और सीटी का मतलब है रोटेटर कफ टीर मोस्ट इंपोर्टेंट मसल इन्वॉल्मेंट पूछेंगे हर बार आता है हर बार पेपर में पूछा जाता है ठीक है सुप्रास्पाइनेटर्स इंफ्रास्पाइनेटर्स सबस्केपलूरी एंडी टीरीज माइनर यह चार मसल हैं जो की आर्सिटी रोटेटर कफ टीर में इन्वाल होती है और आज कल ना आर्सिटी के के सनब बहुत ज्यादा आते हैं मेरे क्लीनिक पे ना बहुत मतलब कम से कम मेरे पास ना 6 पेशेंट से जो आर्सिटी के अब बीबी रिसेंटली चल रहे हैं और बैक टू बैक वह इस टाइप के जो पेशेंट ना वह आते ही रहते हैं तो मैं आपको ना यकिन दिलवाऊंगी कि आर्सिटी का जो ट्रीटमेंट है ना वह बहुत ही एज़ी है अगर किसी को असेस्मेंट अच्छे से करनी आती है अब कई बार डोक्टर्स बोल देते हैं अरे मास फट गया मास फट गया तो मूमेंट्स क्यों नहीं आ रही है तो पेशेंट काफी कंफ्यूज भी होते हैं आर्सिटी पे पर बहुत ही इज़ी इसका ट्रीटमेंट है ठीक है तो आप अपनी असेस्मेंट भी बहुत अच्छी रखें कंसल्टेंसी में ट्रीटमेंट ज्यादा काम नहीं आता पेशेंट जिनका अपना क्लीनिक है ना मैं उनको तो बताना ही जाओंगी कि असेस्मेंट पहले कि अगर आपनी असेस्मेंट अच्छे से कर ली तो अपने आप ही बेस्ट हो जाएगा सो कॉशन नमबर एट सुप्रास्पाइनेटर्स टैनिनाइटी सीन मोस्ट ऑफन इन ठोविंग ठोव देखो ठोव एथलीट ठीक है आपको यह चीजें जरूर पढ़ने हैं देखने हैं कि जो ठोव करते हैं बोल को ठोव करते हैं या बैड इंजरी होती है उसमें होती है आर सीटी इंजरी और किस मसल की होती है सुप्रास्पाइनेटर्स जो ठोव करते हैं उनको सुप्रास्पाइनेटर्स टैनिनाइटिस हो जाता है सो इसमें कौन सा टेस्ट होगा नियर इंपिंजमेंट है या स्पीड होकिंग्स केंडी या एक पीड भी नहीं होगा Hawking एगवा भी नहीं होगा तो अंस्वारीज हमारा सी नियर इंप्रिज्मेंट एंड Hawking's candy कि नेक्स फोल शोटी सब स्केप्लरी टेंदनाइटिस कि टेस्ट है नियर इंप्रिज्मेंट हौकिंग केंडी लिफ्ट ओफ एंड जर्गासन तो सब स्केपलरी में आपका आएगा नियर इंपिंजमेंट हौकिंग एंड जर्गासन यह तीन तो होई नहीं सकते तो अंस्वरी इस लिफ्ट ओफ कोशन नमबर 10 है एफ फंक्शनल सेंसरी टेस्ट विच मेजर दा फंक्शन ओफ स्लोली अडेप्टिंग ए बीटा फाइबरीन मेडियन नर्व इंजरी इस नोन एज फॉलोविंग टेस्ट ठीक है डेल्ट डेलोन मोडिफिकेशन ओफ मोब बर्ग पीकिंग अप इसको नदेरे सब्सक्श्Tube इस याद कर सकते हैं आप प cont varies को मैं पराइब प्य में अनर पाल्सी में कौन से किरन वह जाती टैनल बर्ग शॉट लिम है स्टेप इस टॉप इज निये स्टेप इज या फिर लर्चिंग गेट जल्दी से अपना अंसर बताएं आप क्या टैनल बर्ग है या फिर शोट लिंब है या फिर हाई स्टेप इज या फिर लर्चिंग गेट आहिए तो ंस वर एज हमारा है हाई स्टेप इज गेट नेक्स्ट कोशन विंगिंग में स्कैपिल यह कोशन एक बार इमस में आय था दूसरी बार नहीं आयống था यह कोश्न घिक asked तो इसमें मस्ल पूछी गई थी कि कौन सी मसल इन्वोल्मेंट होती है पैरालिसिस ओफ सिरेटरस एंटीर क्या ये मसल है लोंग थोरेसिक नर्व C5, C6, 6 रूट अवल जन ओल तो विंगिंग वसकेपला इस दू तू ओल दीज ओल अफ दा अबाव नेक्स्ट कॉस्टन है 13 क्लंपीज ब्रेकल पालसी है फॉलोविंग फंक्शनल डिसेबिलिटी एक्सेप्ट डिसेबिलिटी, फंक्शनल डिसेबिलिटी एक्सेप्ट पूछा गया है सो डिफिकल्टी टाई शू लेस इट्स एंड इसमें है आगे झाल प्रेकल पूँ पूँएंग है option number difficulty in tie shoe laces यह नहीं है it's and and option number b difficulty holding knife and cutting c difficulty in overhead activities like retrieving objects from higher sleeves and d difficulty in writing so अपना answer दीजिए कौन सा है इस में से मैं देरियूं answer is आपका c difficulty in overhead activities like retrieving objects from higher sleeves question number 14 entire flail arm splint flail arm splint is prescribed in duchin apps duchin palsy clumpies palsy global pluxes palsy and all of the above देखो यहां पर global pluxes palsy है न एक बर google पर डाल लेना कि global pluxes palsy क्या होती है देखो यह नहीं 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 जो टोपिक्स हैं उनके बारे में आपको knowledge हो जाएगी जो फ्लेयल arm splint है इस प्रिस्ट्राइब इन ग्लोबल pluxes palsy के लिए यूज क्या जाता है नेक्स्ट है फियर बैंक स्प्लेंट कौन सा है फियर बैंक स्प्लेंट विच होल्ड दा शॉल्डर इन अब्दक्शन अब्दक्शन नूट्रल रोतेशन अल्बो इन 90-degree flexion forearm in supination wrist and fingers extended as in वेटर केरिंग ट्रे पोजिशन इस प्रिस्क्राइब इन तो यह सब को कोशन पता होगा वेटर टीप वाली जो पोजिशन होती है वो होती है एप्स डुच्चन पाल्सी में कोशन नूमबर 16 क्लासिकल डिफॉमिटी इन एप्स डुच्चन पाल्सी इस पुलिसमें टीप हैंड और फ्लेल आम बी वेटर टीप हैंड और वेटर केरी केरी ट्रे पोजिशन आपको बहुती ध्यान से पढ़ना है कोशन वेटर केरिंग ट्रे पोजिशन और पुलिसमें टीप हैंड दी है पुलिसमें टीप हैंड टीप हैंड बेटर टीप हैंड आएटल नेक्स कोशन है तैंदलबीं ट्रेस्टवेतर तिप हैंड इंपोरेंट है हैं तैंदल बरीफॉक प्लीटीव इन पेरालीशिस अबड़क्टर, अबड़क्टर, फ्लेक्जर और एक्स्टेंसर बताई यह जल्दी से आप्ड़क्टर अबड़क्टर मसल नेक्स्ट कोशन है, लिए तो सब को ही पता होगा, कौन सी होती है कंसी होती है, वह होती है, आपकी स्पास्टिक, एधितोइड, आटेकजिक, Minx पताईए आप जल्दी से अपना अंसवर दीजीए, answer is spastic cerebral palsy is the commonest variety of a palsy 19th question the test to examine the ileotibial tightness ileotibial track tightness is described by thomas over la and tendelberg important i a b so answer these and this is apna ileotibial it bendi ke liye kounsa test use kaya jata hai it bendi ke liye use kaya jata hai over test 20 question hai when the gastronomia and soleus muscle are paralyzed following orthosis thank you sorry deko is pena a question or as a star as a star as a star gastronomia and soleus kena moments pushy jati ya kaiba dorsey flexion and planter flexion in inka combination book kai baren a chuka hai or isco isco joey joey your anatomy ki book uthalena or anatomy ki book me gastronomia soleus calf muscle and anterior imso vii cire aion ig 에lor outibiar how much cubic muscle to the mortgarden I love you bawl of sheets which makes the vertebraate action toıld島 Williams откrisa you sorry in mahi u r a s bir Lynn also tell me white hey JP was cha hem prays टिब्यालिस एंटीडियर पे तो काफी बार कोश्चन आता है चीक है तो यह देख लेते हैं इसमें क्या पुछा गया है और्थोसिस पुछा गया है गेस्ट्रोनीमियस है सोल्यस का तो डॉसी फ्लेक्शन असिस्ट स्प्रिंग और्थोसिस बी बिलो नी और्थोसिस विद प अधे नीट्रल पोजिशन दी इस्टाटिक एंकल फुटे और्थोसिस तो अंस्वर इस सी प्लांटर फ्लेक्शन असे इस्ट श्रींग बिलो नी और्थोसिस विदे दोसी फ्लेक्शन फॉट अट नीट्रल पोजिशन वन कोशन है रमेटोड अर्थ्राइट इस एचल ले इस बताईए जल्दी से बी टुन्टी सेवन है या डी बी बी वन है या डी क्यू बी आई है तो क्या है अंस्वर इस डी आर बी फोर है आरे का एचल ले डी आर बी फोर सो नेक्स कोशिन है हमारा स्टिर्णो और सिपितल मेंडिबुलर immobilizer means somi-brace is most effective in controlling forward flexion between c1 and c4 you have a forward flexion between c5 and c7 extension of cervical spine at all level and लेटल फ्रेक्शन और सर्वाइकल स्पाइनेट और लेवल तो बदाएए आप अपना अंसर किसका अंसर क्या होगा जो हमारी सोमी ब्रेस है वो कौन सी म्यूमेंट को कंट्रोल करती है कंट्रोल करती है फोर्वर्ड फ्रेक्शन बिट्विन सी वन एंड सी पॉर नेक्स कोशिन है फोर पोस्टर सर्वाइकल ब्रेस यह कोशिन आ चुका है पहले एंस में इस पॉर्ड पोस्टर प्रेस लिए यूज किया जाता है कौन सी एसी मोमेंट आ जिसको लिमिट किया जाता है जो फ्लेक्शन इन दा लोवर सर्वाइकल स्पाइन फ्लेक्शन इन मिड्शर वाइकल स्पाइन लेक्शन इन रौटेशन अफाइन वाव्द अबवाव वीकेल है ऑंसवर इस फ्लेक्शन इन एमिड्शर वाइकल स्पाइन इं antibीट स्पाइन इंयमिंपोर्टेंट है अच्छे से करना इसको hello body orthosis limits flexion extension lateral flexion and rotation all of the above so answer is hello body orthosis flexion को भी control करता है extension को भी lateral flexion and rotation को भी और ये all of the above हो गया हमारा answer all of the above next question है Minerva jacket is made from is made from low temperature thermoplastic high temperature thermoplastic plaster of Paris all of the above Minerva jacket is made from सबको पता होगा इसकांसर plaster of Paris tailor brace बहुत इंपोर्टेंट है हर बार मिलता है वही हर बार thraco lumbar only किसके लिए thraco or lumbar thraco lumbar flexion extension and lateral flexion b rotation of the lumbar and lower thoracic region both a and b and rotation of the upper thoracic region so also the answer is a and b next question anterior spinal hyperextension brace anterior spinal hyperextension brace is based on following principle in a three-point action of a bending force or linear force system b parallel force system or general force system three-point action or bending force or parallel force system and d linear force system or general force system अब इसमें यह ध्यान रखना जो antiris spinal hyperextension brace होती है वो three-point action of bending force और parallel force system को किसे दांत पर यूज की जाती है 28 है hard cervical collar यह भी आया था इंस में ही आया था पूचा गया था जो हमारा हार्ड सर्वाइकल कोलर है वो क्यों यूज करते हैं तो एक्स्टेंशन के लिए यूज किये जाते हैं न्यूटल पोजीशन के लिए या फिर फ्लेक्शन के लिए या फिर ओल ओफ दा अबोव के लिए बताइए जल्दी से हार्ड सर्वाइकल कोलर यूज किया जाता है नूट्रल पोजीशन के लिए नैक्स कोशन हैं हमारे डाइनमिक देखो यहाँ पर थोड़ी सी गलती हो गई है मेर से डाइनमिक ट्रेक्शन यहाँ पर प्रोसेस आ गया यहाँ पर क्या है डाइनमिक ट्रेक्शन स्प्लेंट इस इंडिकेटिड यूज बताना है इन वन अफ दा फॉलोविंग अलनर मीडियन रेडियल एंड लेटरल पॉपलीटियल जल्दी से अपना अंसर दें कि अपना आपको यह ट्रेक्शन वाला दूसरा कोश्चन बता दिया है यह यहां पर ट्रेक्शन ही नहीं आएगा यह इसका डैनेमिक ट्रेक्शन भी होता है ना तो मैं सुचे की प्रोसेस की जिन एट्रेक्शन है तो यह प्रोसेस नहीं है प्रोसेसर है प्रो प्रोसेर डैनेट प्रोसेसर स्प्रेंट इस इंडिकेटिर बन ओव दा फॉलोविंग तो यह यूज किया जाते है अलनर के लिए नेक्स कोशन है लीजन एट 66 और अबव इंपोर्टेंट कोशन है हर बार पिछली बार भी आया था इमस में मैंने कोशन में बताया हुआ है लीजन एट T6 और अबव इस नोन अस और्थोस्टेटिक या फिर ओटोनोमिक डिस रिफ्लेक्सिया या फिर सिस्टमेटिक हीपर टेंचिन या रिफ्लेक्स गिज सिंपेटिक डिस्ट्रेस तो अंस्वरी ज उटोनोमिक डिस रिफ्लेक्सिया नेक्स कोशन ए हमारा दा इनकंप्लीट इनघ्ट्च पाइनल कोड इंज्री मोस्ट कॉमन तो दा सर्वाइकल रिजन ठीक है कई बार पूछ लेते हैं ही incomplete or complete lesion injury cervical lesion in which the center part of the cord is damaged and it results in greater weakness in the upper limbs lower motor neuron type then in the lower limbs upper motor neuron type with sacral sorry with this sacral sparing is known as following syndrome देखिएगा mcq anterior जो मैंने topics आपको पहले बताए हैं उनमें मैंने बताया है कि आपको ये question कैसे करने हैं आपको इनके symptoms करने हैं जितने भी code है complete और incomplete injuries है इनके symptoms करने और question आपके symptoms पे आएंगे कि ये symptoms हमने दे दिये हैं और इस symptoms में कौन सी injury होगी ठीक है तो आपको शायद आपने preparation कर ली होगी इन topics की इसमें पूछा गया है कि greater weakness देखो इसमें पढ़ने वाली चीज़ क्या है कि ये पूछ रहे हैं greater weakness in the upper limb ठीक है ज्यादा weakness तो कौन से में है अपर limb में है और lower limb with sectoral sparing is known as following syndrome तो इसको कौन सा syndrome बोलेंगे इसको बोलेंगे हम central cord syndrome देखो इसमें भी क्या दिया हुआ है symptom दिये हुए है क्योंकि symptom से ही पूछ सकता है examiner और कोई इन में question बनते नहीं है नेक्स कोशन है दा लीजन टू दा सेक्रल कोड ठीक है एल लंबर नर्व रूट्स विदिन दा स्पाइनल के नाल रिजल्टिंग और रिफ्लेक्सिक ए रिफ्लेक्सिक ब्लैडर एंड बाउल ठीक है उसमें यह आ जाएगा कि ब्लैडर और बाउल syndrome कौन सी किस इंजरी में होता है sorry कि स्पाइनल कोड इंजरी में होता है and lower limb is known as इसमें यह क्या पूछ है कि बाउल and blader इनवोल में इनवोल होते हैं और लोवर लिम इनवोल होते हैं ठीक है तो उसमें कौन सी होएगी Central Code, Brown Secured and Cons, Medullary या फिर यह रहा Sorry, Interior Code A Option, Interior B Central C, Brown Secured and D, Cons तो अब बताईए देखो इसमें Bowel and Bladder यह Quotient Bowel and Bladder पे आ चुका है कुछ अलग करके आया था पर आया था और Lower Lim देखो जिस वो Condition बताऊ जिसमें Bladder और Bowel इनवोल हो और Lower Lim भी इनवोल हो वो Condition है हमारी Cons, Medullaries कौन सी है Cons, Medullaries आगे चलते हैं Lower Motor Neurone Injury to the Lumbosacral Nell Roots within the Spinal Canal Resulting in Air Reflexic Bladder, Bowel and Lower Limit यही है क्या है अंसर इस Cons and Medullaries डेबल टाइप हो गया है यह शयद नहीं इसको हम दुबारा से रीड करते हैं कुछ इसमें डिफरेंस है मैं आपको बताती हूँ इसमें Lower Motor Neurone Injury to the Lumbosacral Nerve Roots within the Spinal Canal resulting in Air Reflexive Bladder, Bowel and Lower Limb is known as Following Syndrome कौन सा सिंड्रोम होगा इसमें यह सिंड्रोम बनेगा हमारा Quadra Equina Quadra Equina देखो लग तो यह दोनों सेम रहे हैं ठीक है पर यह डिफरेंस कैसे हैं इन दोनों कोशन में देखो यह इन दोनों कोशन में डिफरेंस कहां है इसमें तो पूछा गया है Sacral Corde and Lumber Nour Root Sacral Corde and Lumber Nour Root और इसमें क्या है Lower Motor Neurone Injury To the Lumbosacral Nour Root Within the Spinal Canal देखो यही बैस इसमें इन दोनों कोशन को डिफर कर देते हैं तो आपको कोशन को यह बिलकुल ध्यान से पढ़ना है वैसे पूछेंगे सिंपल इतना टफ भी नहीं पूछेंगे कि इस तरीके से कन्फ्यूज करेंगे तो अंस्वर है इसका Queda Aquana इसका अंस्वर है Queda Aquana और इसका अंस्वर है कौन से Medullaries Next question है अमारा Asia Impairment Asia Impairment Scale Used in Asia America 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 सब को जाना होगा गूमने के लिए रहने के लिए नहीं जाना है Only सिर्फ गूमने के लिए जा सकते हैं America Spinal Injury और गूमना भी चाहिए हर जिंगे Injury Association Full Form भी आ जाती है ऐसा नहीं है की नहीं आएगी आ सकती है America Spinal Injury Association देखो इसके नाम से ही पता लग रहा है Spinal Injury के लिए यूज किया जाता है ये और ये AIMS में पीछे आया था मैंने आपको पहली वाली वीडियो में भी बताया था कि मेरे को ये कैसे याद रहा था ठीक है तो America Spinal Injury Association जाएंगे आप अमेरिका गूमने ठीक है जोब लग जाने दो फिर जाना गूमने तो अंस्वर है इसका क्या स्टोक है या कोर्ड इंजरी है या Cerebral Palsy है या अंजाइना है तो ऐसे भी कोशन आ सकता ये मैंने देखो डिटो कोशन जो आया था AIMS में दिया था पिछली बार वही मैंने यू का यू कोपी मार दिया आपको ठीक है तो उसमें स्पाइनल नहीं दिया हुआ था सिर्फ कोर्ड इंजरी दिया हुआ था ठीक है तो स्पाइनल अपने आप लगा लेना और लिग देना कोर्ड इंजरी तो आज के MCQ 30 है और ये MCQ आपको अपने अटेंप करने है और अटेंप करने के बाद आपको अपना evaluation करना है कि आपके कितने question ठीक रहे और कितने question गलत रहे ठीक है और अगर ऐसे evaluation करेंगे तो मुझे भी बहुत खुशी होगी ठीक है और एक और मैं आपको बताना चाहूंगी मैंने एक video डाली थी polio में है उसमें मैंने पूरा polio का बताया हुआ है आपको ठीक है तो शायद वो मेरे content से delete हो गई है mcq part 9 शायद उसमें मैंने cranial nurse कर आए थी आपको क्योंकि delete क्यों होगी क्योंकि मेरा बिटा कारिगरी करता रहता है पूरा दिन उसकी छुटियां होगी है और उसने पता नहीं वो वीडियो कैसे delete कर दी तो आपको करना है मैं बता देती हूँ cranial नर देखो एक question है ना जरूर आएगा जो मैं बता रही हूँ ना अगर आ गया ना तो आप है ना यह करोगे कि ओहो हम तो यह करके आये थे आपको ना cranial nerve के ना name बहुत ही अच्छे से करने है name ठीक है function करने है कहां कहां यह supply करती है फिर आपको type of nerve करने है type कितनी है three है sensory है motor है और mix है so sensory हमारी तीन होती है motor हमारी चार होती है और mix हमारी पांच होती है अब आपको क्या करना है आप समझ सकते हैं ना बस पढ़ाते वक्त आप पोज कर ले ना वीडियो को ठीक है और फिर इसके बाद इसके बाद ही करा देती हूं आपको जल्जी यह लिख देती हूं चलो कोई नहीं क्रेनियल नर्व नेम फंक्शन ठीक है अच्छे से करना है जरूर आएंगे दो कोशन जरूर मिलेंगे और फिर करना है टाइप ओफ नर्व और टाइप ओफ नर्व में तीन है सेंसरी मोटर एंड मिक्स सेंसरी हमारी तीन है मोटर हमारी चार है और मिक्स हमारी पांच है अब इसमें भी आप यह देखना है आपको ऐसे करना है कि सेंसरी कौन-कौन सी है वन टू और एट है ठीक है और मोटर हमारी जो भी है वो लिख लेना चार नर्व हैं और मिक्स वो भी लिख लेना है याद कर लेना आपनी ठीक है दो याद कर लेना और तो बची जाएंगी अपने आपी पांच और ना एक और मैं तरीका बताती हूं आपको जल्दी से इसको रेड कर लो फिर ये दुबारा से रब हो जाएगा वर ना ठीक है हाँ एक और मैं आपको ना तरीका बताती हूं एक्साम में बैट जब आपने बैट जाओना एक्साम में आपको ने अशेट मिलेगी रफ शीट मिलेगी ऐसे ठीक है आपकी होगी रफ शीट उस रफ शीट को लेना और जल्दी जल्दी साइड में अपना रॉल अमबर नेम ये लिख वाएंगे वो लिख देना है ठीक है और फिर आपको क्या करना है उसके बैक साइड में उसको पलट कर क्रेनील नर्स लिख लेना ठीक है मीन मün नेम लिख लेना जल्दी बारा क्रेनील नर्स पहली दूसरी थीसरी चोथी 5 ओी ऐसे बारा ऐसे सीरियल वाइस लिख लिए है फिर आपको इस साइड क्या करना है एस सोरी देखो मैं तो हमेशा एक्जाम में ऐसे ही करती हूँ जो जी सी में मैंने ऐसे ही किया था मैंने सुत्र याद करके गई थी तो ऐसी यहाँ पर नेम लिख दिया अपना रोल अंबर फिर करना है आपको इसके पीछे वाले उस पर करना है ठीक है क्रेनियल नर्व लिख लेना उलट दिया पेपर पीछे क्रेनियल नर्व बारा बारा ऐसे लाइन वाइज नेम लिख दिये ठीक है जब भी कोशन आएगा तब भी आप तुरंट उसको कर देंगे देखके इस साइड लिख देना A B C D चोटे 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 अकुरों में लिखना है इसा नहीं कि बड़े बड़े में लिख दो कि टीचर भी गुस्सा करें तो चोट चोटे एक्स रोमें पूरी अल्फा बेट लिख देना यह आपको रीजोनिंग में काम आएगा ठीक है फिर जब आप पेपर टैम करेंगे ना तो आपको लिखने की जूरूत नहीं पड़ेगी इसमें से देखके और तुरंद कर लेना फिर जिन चीजों में आप confusion होगी डबल चीजों में decorticate, decerebrate, botonier, swan neck ठीक है और open, close chain और ये callus fracture और उसका reverse fracture जो दो में आए ठीक है किस में आए? दो में आए जिनके दो topic लगे एकठे और जिनमें confusion हो वो आपने पहले ही लिख लेना अपने paper में अगर आता है तो ठीक है नहीं आता है भी बात नहीं उसको लिखे ही रहने देना कुछ नहीं होगा ठीक है ऐसे अपना दिमाग दोड़ाना है अपना अगर एक एक मिनट आपको बचानी है बस इतना ही आपको बताना था और तो ठीक है बस ओके अच्छे अब तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर दिया करें कि मुझे भी थोड़ा सा अच्छा लगें कि हाँ मैं आप कुछ वीडियो ठीक बना रही हूं ठीक है कमेंट्स कर दें अपनी वैलवेशन भेज दें या फिर सब्सक्राइब भी कर दें शेयर कर दें ठीक है कितने सारे काम होते हैं ठीक है आपका तो एक आपकी एक सेकिंड लगेगी पर मुझे क्या मिलेगा मुझे मोटिवेशन मिलेगा ठीक है और मोटिवेशन मिलेगा तो मैं और भी अच्छा काम करने की कौशिश करूंगी धन्य लग्ट झाल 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 झाल